लोगों को शक ही इलेक्शन कमीशन पे है, शक ही सरकार पे जो सत्ता में बैठे हुए हैं। इलेक्शन कमीशन के हाथ में पूरा कंट्रोल नहीं है, बहुत सारा कंट्रोल गृह मंत्रालय के हाथ में होता है। जितने अफसर, पुलिस और जो पहरेदारी है वो तो सब गृह मंत्रालय के अंडर में है। और गृह मंत्रालय किसके अंडर में है? जो इस सरकार में बैठे हुए, जो दोबारा सत्ता में आना चाहते हैं।
है वो।
ये सब चोरी सीना चोरी वाली बात है, ये सब इनको कोई लेना देना नहीं है रूल ऑफ लॉ से, सिस्टम ऑफ लॉ से। ये गवर्नेंस का मामला है। यहाँ तो ऐसे है जैसे चोरों की तरह लपकने वाली चीज है कि बाई हुक और क्रुक किसी भी षड्यंत्र से तुम निर्वाचित हो जाओ, कैंडिडेट बन जाओ और पार्लियामेंट में पहुंच जाओ। इस तरह चालाकी और ठगी ठोरी से पहुंचने वाले लोग क्या खाक प्रतिनिधित्व करेंगे देश का? ऐसे लोगों का तो पार्लियामेंट में जाना और उसमें क्या नाम विधानसभा में जाना ऐसे ही है जैसे चोर या घुसपैठिए पार्लियामेंट में या विधानसभा में पहुंच गए। ईवीएम हटाओ मोर्चा तो जब तक चालू रहेगा जब तक लोगों का सौ परसेंट विश्वास नहीं होगा और जिस तरह से जितनी सारी कमियां हैं वो सारी कमियां दूर नहीं होंगी तब ईवीएम हटाओ मोर्चा तो जारी रहेगा, अपना काम करेगा।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं Janhit Awaz। इस वक्त मैं मौजूद हूँ सुप्रीम कोर्ट में। आज सुप्रीम कोर्ट से ही एक बड़ा फैसला आया है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि चुनाव जो है वो ईवीएम से ही होंगे, बैलेट पेपर से नहीं होंगे। और इसी मुद्दे पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सुप्रीम कोर्ट के वकील बलराज मलिक जी। सर, क्या कहेंगे इस चीज़ को लेके कि जिस तरीके से बोला जा रहा है कि खारिज कर दिया है पूरे तरीके से कि चुनाव जो है वो ईवीएम से ही होंगे?
ये जो फैसला आया सुप्रीम कोर्ट का, ये जो पेटिशनर थे या देश के लोग जो चाहते थे वो बातें नहीं मानी गई और एक तरह से लोगों में ये मैसेज गया देश में, ये फैसला कहीं ना कहीं लोगों की भावनाओं के अनुरूप नहीं है। देश की जनता जो चाहती थी, देश की जनता जितनी ट्रांसपेरेंसी चाहती है और फ्री एंड फेयर इलेक्शन चाहती है, वो फैसले में हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से अच्छा किया है उनकी तरफ से तो, मगर लोगों में, एडवोकेट्स में ये मैसेज है कि ये कोई इतना अच्छा फैसला नहीं है लोगों के लिए, फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए।
हम्म, लेकिन सबसे बड़ा मोर्चा जिस तरीके से बोला था कि ईवीएम में धांधली हो सकती है, आप ही लोगों ने मोर्चा खोला था, तो उसको लेके क्या कहेंगे? इस तरीके से अगर देखा जाए तो हार ही हो गई है सीधे तौर पर अगर कहें तो।
देखो, उस मामले में तो क्योंकि हम तो लो, हम तो ईवीएम को हटाने के पक्ष में थे और बैलेट पेपर, क्योंकि ट्रांसपेरेंसी है, लोगों का विश्वास है, लोग अपनी आंखों से निशान लगाते हैं, अपनी आंखों से बैलेट बॉक्स में डालते हैं, साइन करते हैं। ये सारी की सारी बातें ईवीएम वाले मामले में चाहे जो भी किया है सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने कई चीज़ों का भी तो डिटेल जजमेंट आएगी और बातों का पता चलेगा, मगर जो काफ़ी महत्वपूर्ण मांग थी कि सारी पर्चियां गिननी चाहिए, उसको एक तरह से नकार दिया। ये अपने आप में एंटी पीपल जजमेंट है एक तरह से, लोगों के खिलाफ है, क्योंकि इसमें लोगों का विश्वास, लोग विश्वास करें अपनी संस्थाओं पे, ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। संस्थाएं लोगों के विश्वास पे खरी उतरे, ये ज़रूरी है।
लेकिन पूरी तरीके से कहाँ नकारा गया? उन्होंने ये बोला है ना कि अगर वीवीपैट की पर्ची को ईवीएम से 100% अगर मिलाना है तो आप पैसे दीजिए, हम मिलान करेंगे।
नहीं, ये पैसे देने ये कोई व्यापारी का काम है? इलेक्शन कमीशन और उसमें खर्चा कहाँ होता है? देश के लोगों का ही तो पैसा है, किसी के घर का पैसा है वो या किसी के बाप का पैसा है? वो पैसा देश की जनता का, और जनता ही चाहती है। हम इस तरह इलेक्शन चाहते हैं, हमें ट्रांसपेरेंसी चाहिए सौ परसेंट। देखिए, सरकार या इलेक्शन कमीशन या पार्लियामेंट जब गलत कानून बनाती है या गलत पॉलिसी लागू करती है या संविधान के खिलाफ काम करते हैं, उस वक्त लोगों के पास है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट आके भी सबसे पहले तो उनको लोगों की ग्रीवांसेस, लोगों की शिकायत सुननी चाहिए ओपन माइंड से। वो सुनने के बाद उनको ये सोचना चाहिए पूरे देश में ये मैसेज क्यों है अविश्वास का, तभी तो लोग आते हैं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट। अगर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में भी फैसला वही हो जो सरकार चाहती है या इलेक्शन कमीशन चाहता है, या इलेक्शन कमीशन सब ठीक ठाक कर रहा है और चुपचाप उसकी बात मान ले हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब तो ये हुआ कि लोगों का कोई महत्व नहीं है देश में, जबकि सबसे महत्वपूर्ण देश के लोग हैं, we the people of the country, we the people of India. ये संस्थाएं इंपॉर्टेंट तब हैं जब ये हमारे लिए काम करती हैं। ये संस्थाएं अगर हमारे लिए काम नहीं करती, संविधान के लिए काम नहीं करती, संविधान के हिसाब से काम नहीं करती, लोगों के फंडामेंटल राइट की सुरक्षा करने में नाकाम रहती हैं, तो संस्थाओं के खिलाफ बोलना देश के लोगों की ड्यूटी भी है, अधिकार भी है। इस वजह से और किसी भी जजमेंट का पूरा देश सम्मान करे या ना करे, ये देश के लोगों की मर्जी है, उनके विश्वास की बात है। यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने एक कहा कि विश्वास करो, लोग ये करें क्यों विश्वास करें? तुम ऐसा काम करो कि हमें विश्वास करना पड़े, चुपचाप ऐसे नहीं कह सकते तुम विश्वास करो, क्यों करें भाई विश्वास?
लेकिन साथ ही साथ ये भी बोला है ना कि अगर धांधली निकलती है तो हम पैसे वापस कर देंगे, लेकिन अगर धांधली नहीं निकलती है तो फिर पैसे क्यों वापस करें?
देखिए, वो ये कह रहे हैं कि हारने जीतने के बाद आदमी अप्लाई कर सकता है सात दिन के अंदर, और पैंतालीस दिन तक ये मशीनें वशीनें सुरक्षित रखनी पड़ेंगी, फिर आप जांच कर लो उनकी, और धांधली मिलती है तो पैसे वापस मिल जाएंगे या नहीं देने पड़ेंगे, नहीं मिलती है तो पैसे देने पड़ेंगे, कोई बात नहीं है तो ठीक है। मगर वोटिंग में धांधली ना हो, वो लोग सुनिश्चित करना चाहते थे, सुनिश्चित करना चाहते थे कि शीशा, काला शीशा क्यों, किस वजह से काला शीशा लगाया गया और किस वजह से वीवीपैट में लाइट जलती नहीं रहती, क्यों लाइट बंद होती है और क्यों जल्दी बंद होती है।
ताकि आदमी देख ही नहीं पाए कि उसकी पर्ची कट के नीचे गिरी है कि नहीं गिरी है। और लोग अगर अपनी पर्ची को गिनना चाहते हैं, उनको विश्वास दिलाने के लिए कुछ भी करना ज़रूरी है। चुपचाप इलेक्शन कमीशन की ये बात मान लेना कि स्टिकी हैं, चिपचिपी हैं, पर्ची छोटी हैं, गिनी नहीं जाएंगी, एक नहीं जाएंगी, ये बहाना कहाँ से आ गया? अरे पर्ची दूसरी ल-, पर्ची दूसरी लगाओ।
लेकिन सौ प्रतिशत गिनना,
हमने कब कहा, जब जनता मालिक है, जनता चाहती है पर्ची गिनेंगे, तो पर्ची जो चिपचिपी नहीं वो यूज करो, और पर्ची गिनना जरूरी है। और देश का पैसा देश के लोग चाहते हैं, तो बीच में ये जजमेंट के जरिए उन चीज़ों को नकारना, इसलिए this is bad judgement for the people of the country, this is pro election commission. लोगों को शक ही इलेक्शन कमीशन पे है, शक ही सरकार पे जो सत्ता में बैठे हुए हैं। इलेक्शन कमीशन के हाथ में पूरा कंट्रोल नहीं है, बहुत सारा कंट्रोल गृह मंत्रालय के हाथ में होता है। जितने अफसर, पुलिस और जो पहरेदारी है वो तो सब गृह मंत्रालय के अंडर में है। और गृह मंत्रालय किसके अंडर में है? जो इस सरकार में बैठे हुए हैं, जो दोबारा सत्ता में आना चाहते हैं। इसलिए ये फैसला सुप्रीम कोर्ट ने देश की भावनाओं के अनुकूल नहीं दिया है, इसमें देश के लोग खुश नहीं हैं। और इस जजमेंट को के बावजूद भी इतना अनुरोध ज़रूर है कि देश के सारे लोग वोट डालें। जब हमारे देश की मान लो तीन संस्थाएं हैं, तीन पिलर हैं, वो तीनों पिलर, तीसरा पिलर जुडिशरी है। मान लो जुडिशरी भी गलती कर बैठे या जुडिशरी वो काम ना कर पाए जो लोग चाहते हैं, या वो संविधान के अनुरूप ना हो, लोगों के फंडामेंटल राइट बचाने के अनुरूप ना हो, तो लोगों को अपनी जिम्मेवारी खुद कंधे पे लेनी है। जैसे किसी आदमी के यहाँ तीन नौकर हों और तीनों काम करना बंद कर दें तो क्या हम भूखे मरेंगे क्या? हमारा घर है, हम मालिक हैं, हम अपने किचन में अपना काम खुद करें और अपने घर की रखवाली खुद करें। वो खाली संस्थाओं के भरोसे छोड़ा नहीं जा सकता। संस्थाएं हमने काम करने के लिए खड़ी की हैं संविधान के अनुरूप, मगर चुपचाप उन संस्थाओं पे जब उस वक्त भी विश्वास करें या उस वक्त भी उनके भरोसे रहें जब वो काम ना कर पाएँ, तो इस वक्त लोगों को वोट डालनी ज़रूर चाहिए और सुरक्षा करनी चाहिए। और जिन लोगों को आप बनाना चाहते हैं उनके साथ खड़े होके बिना किसी और इच्छा के उनका साथ दें, सुरक्षा करें ईवीएम की जहाँ भी है, और जहाँ गड़बड़ हो रही है उसकी शिकायत करें इलेक्शन कमीशन को इमीडिएट। और वहाँ भी बात नहीं है जो high court, supreme court, district court, जहाँ भी अधिकारी, कर्मचारी या वकील हैं, कोर्टों को भी अप्रोच करें। सुप्रीम कोर्ट में जो वकील इस बीड़े को उठाए हुए हैं वो लगातार पूरे इलेक्शन के दौरान एक्टिव रहेंगे और हर छोटी से छोटी बात को सुप्रीम कोर्ट के सामने रखेंगे। और सुप्रीम कोर्ट को कोई भी ऐसा काम करने के लिए वो करेंगे, कोशिश करेंगे, प्रेरित करेंगे, मोटिवेट करेंगे कि वो देश के संविधान के साथ और लोगों के फंडामेंटल राइट के साथ खड़ी रहे।
लेकिन जो आपने ईवीएम हटाओ मोर्चा जो चालू करा था उसका क्या होने वाला है? मतलब चालू रहेगा क्योंकि सुप्रीम कोर्ट तक से फैसला आ चुका है अब।
देखिए, ईवीएम हटाओ मोर्चा तो जब तक चालू रहेगा जब तक लोगों का 100 परसेंट विश्वास नहीं होगा और जिस तरह से जितनी सारी कमियां हैं वो सारी कमियां दूर नहीं होंगी तब ईवीएम हटाओ मोर्चा तो जारी रहेगा, अपना काम करेगा, लगातार करेगा।
लगातार करेंगे आप लोग अपना काम। तो मतलब अब क्या लग रहा है जिस तरीके से ये फैसला आया है, जनता इसमें विश्वास नहीं दिखा रही है, तो मतलब क्या करना चाहिए अब जनता को?
जनता को करना चाहिए, वोट डालनी चाहिए और यहाँ पे जो करेंगे इसका रिव्यू भी डल सकता है और इसमें और पिटीशन भी डल सकते हैं। इसमें हो सकता है सुप्रीम कोर्ट के सामने ही कॉन्स्टिट्यूशन बिठाने की बात भी की जाए, तो सारे लोग करेंगे वो सारे काम जो हो सकते हैं। उसमें देश के लोगों को चिंतित होने की जरूरत नहीं, हर वो काम सुप्रीम कोर्ट में किया जाएगा जो देश हित में और संविधान हित में ज़रूरी है।
लेकिन एक और एक आखिरी सवाल, जिस तरीके से सूरत का मामला अगर देखा जाए, निर्विरोध से वो जीत गए हैं, भाजपा के जो सांसद बन चुके हैं, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
उसमें ये कहना चाहूँगा, देखो कि नोटा का प्रोविज़न है, ये है कि भाई नोटा से ये पता चलता है या कंट्रोल रहे कि अच्छे कैंडिडेट्स को टिकट दिया जाए। नोटा में अगर जितनी लोगों को मिली उससे ज़्यादा नोटा दब जाए तब भी एक कानून अधूरा है, ये लंगड़ा लूला कानून है। इसमें ये किया है अगर नोटा ज़्यादा भी दब जाए फिर भी जिसकी ज़्यादा वोट हैं कैंडिडेटों में उसको फिर भी विजयी घोषित किया जाए। ये काला कानून है, वो भी नोटा वाला भी एक टेम्परेरी। मगर यहाँ जो सूरत में डिक्लेयर करने वाली जो बात है, डिक्लेयर नहीं कर सकते क्योंकि नोटा का प्रोविज़न है लोगों के पास, कम से कम उनके उसका अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता, चाहे वो कैंडिडेट एक भी हो, इलेक्शन प्रोसेस से गुजरना ही होगा, गुजरना ही चाहिए। अगर लोगों को जो नोटा का प्रोविज़न दिया है ताकि लोग कम से कम अपने नोटा के प्रोविज़न को यूज कर पाएँ।
लेकिन इससे तो रिजल्ट से पहले ही भाजपा की सरकार बनते हुए नजर आ रही है, फर्स्ट फेज में ही जीत चुके हैं वो।
हाँ, ये सब चोरी सीना चोरी वाली बात है, ये सब इनको कोई लेना देना नहीं है रूल ऑफ लॉ से, सिस्टम ऑफ लॉ से। ये गवर्नेंस का मामला है। यहाँ तो ऐसे है जैसे चोरों की तरह लपकने वाली चीज़ है कि बाई हुक और क्रुक किसी भी षड्यंत्र से तुम निर्वाचित हो जाओ, कैंडिडेट बन जाओ और पार्लियामेंट में पहुंच जाओ। इस तरह चालाकी और ठगी ठोरी से पहुंचने वाले लोग क्या खाक प्रतिनिधित्व करेंगे देश का? ऐसे लोगों का तो पार्लियामेंट में जाना और उसमें क्या नाम विधानसभा में जाना ऐसे ही है जैसे चोर या घुसपैठिए पार्लियामेंट में या विधानसभा में पहुंच गए।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील। तो सुना आप लोगों ने किस तरीके से जो फैसला आया है, मतलब इस पे कह रहे हैं कि शायद सुप्रीम कोर्ट का एक गलत फैसला है क्योंकि ये जनता की भावनाओं को आहत करा है। तो इस पूरी बातचीत पे आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।